Rahul Gandhi की मॉफ्ट फोटो शेयर करना Kangana Ranaut को पड़ा भारी। Kangana Ranaut पर हुआ लीगल केस, 40 करोड़ का मानहानि का दावा Kangana Ranaut पर किया गया है। Kangana Ranaut जब से पॉलिटिशियन बनी है तब से उनकी कंट्रोवर्सीज और ज़्यादा बढ़ गई है। पॉलिटिशियन बनते ही तो उन्हें सबसे पहले चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर एक सीआईएसएफ जवान ने थप्पड़ मार दिया था और अब खबर आ रही है कि Kangana Ranaut पर एक डिफेमेशन केस किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के वकील नरेंद्र मिश्रा ने Kangana Ranaut पर डिफेमेशन केस किया है। ये डिफेमेशन केस उनकी उस सोशल मीडिया पोस्ट की वजह से किया गया है जिस पोस्ट में Kangana Ranaut ने Rahul Gandhi की एक मॉफ्ट फोटो शेयर की थी। इस फोटो में Rahul Gandhi को स्कल कैप पहने दिखाया गया है, उनके नेक पर क्रॉस है और माथे पर हल्दी और तिलक लगा हुआ है। इस फोटो को शेयर करते हुए Kangana Ranaut ने कहा, जाति जीवी जिसे बिना जाति पूछे जनगणना करनी है। कुछ इस तरह से Kangana Ranaut ने Rahul Gandhi की ये फोटो शेयर की थी। अब नरेंद्र मिश्रा ने ये कहते हुए कि किसी की भी मॉफ्ट फोटो आप पब्लिकली शेयर नहीं कर सकते हैं और ये बहुत ही इंसल्टिंग है, इसको लेकर अब Kangana Ranaut के खिलाफ उन्होंने डिफेमेशन केस फाइल कर दिया है। 40 करोड़ का मानहानि का दावा कंगना पर किया गया है।
ट्विटर अपने ही Instagram के Instagram के हैंडल से Kangana Ranaut कुछ लिखा हुआ है एट the rate, उसके माध्यम से इन्होंने खुद इसको पोस्ट किया। आपको राइट्स किसको दिए हैं आइदर? और इसके साथ में मैंने 40 करोड़ रुपए को लेकर के कंपनसेशन के लिए भी बोला है।
ये पहली बार नहीं है जब Kangana Ranaut ने Rahul Gandhi पर टिप्पणी की हो। इससे पहले वो मीडिया में कह चुकी है कि Rahul Gandhi का ड्रग टेस्ट होना चाहिए। उसके बाद भी सोशल मीडिया पर Kangana Ranaut को काफ़ी ट्रोल किया गया था।